रेनो, बिटा मैंने तेरी अम्मा के लिए न दलिया रखती है कैस पर, तु देख लेना, मैं तेरी अम्मा को नहला आउँ कली तो नवाया था अपने, क्या आप भी रोज रोज नवा देती हैं उनको रेने दो, क्या ज़रते हैं? अरे बिटा नहला आया हूँ, गर में बहुत हो रही है, उनकी भी देख खुल जाएगी, पड़े-पड़े उनकी भी कमर लग जाएगी नहीं तो, घाव हो जाएंगे कमर में ठीक है तु देख लेना बिटा, ठीक है अरे बेटा तु आ गई, एक अब दूद गरम कर दियो, वो तरी अम्मा की दवाई का टाइम हो गया है, दवाई दे आऊ उने सोरी हैं अभी, अभी देख के आई हूँ, बाद में दे देना ना, फिर सारी दवाई लेट हो जाएंगी, डॉक्टर ने बोला था, टाइम पे दवाई देनी है अब वो पिचारी लेटे-लेटे करेंगी क्या, नीन तो आई जाएगी, तो दूद गरम कर जल्दी से ठीक है अज तो ममी से पोछी लेती हूँ, आखिर बात क्या है दे आई दवाई, डाइपर भी रंदा हो रहा था, वो भी बदली आई ममी आज मुझे आप से कुछ पूछना है हाँ पूछ, क्या पूछना है मैंने आपको देखा है, आप है न कुछ जादे ही सेवा करती हो अम्मा की, उनकी और भी तो बोवे हैं वो मिलना तो दूर कभी फोन करके भी हाल चाल नहीं पूछती हूँ उनका और एक आप है, अरे बेटा वो उनके कार में मैं तो केवल अपने बारे में सोचती हूँ, कि मुझे क्या करना है मुझे उनसे कोई मतलब नहीं, और रही तेरी बात, मेरी सेवा करने की तो बेटा, एक बात बताऊं मैं तुझे आज जब मैं इस घर में बहुबन के आई थी न, तो तेरी दादी सास की सास यानि की मेरी दादी सास, उन्होंने मुझे बस एक ही बात बोली थी क्या मम्मी? कि तरी सास ने बहुत दुख देखे हैं बहुत मैनत किया है, इस घर को यहां तक लाने में दिन रात एक किया है वो तो यहां तक कहती थी, कि उनके घर में खाने को डंग से अनाज तक नहीं था बेटा इस ओरत की, जीते जी खूब सेवा करना मरने के बाद तो लोग भूब दान पुन करते हैं अरे सेवा तो जीते जी की है, मरने के बाद कौन देखने आता है और बेटा, साल भर में वो चल बसी सच बताओं बेटा, यह सच मुझ देवी है कहने को तो इनके तीन बेटे हैं लेकिन इनके दोनों बेटों ने इनको इतना दुख ही किया इतने दुख दिये, लेकिन उनके लिए कभी उल्टे शब नहीं निकले इनके मुझ से तेरे दोनों चाचाओं ने हमारी सारी जमीन, जो हमारे हिस्से की थी सारी अपने नाम कर ली और हमें निकाल दिया घर से तेरे चाचाओं ने तो बोला भी था कि मा तुम हमारे साथ रह लो बस घर से निकलते टाइम इनके एक ही शब्द थे कि मेरा केवल एक ही बेटा है और बेटा देख, हम खालियाद घर से निकले थे और ये इनी का आशिरवाद है जो आज हम इतने बड़े घर में बैठे हैं सच मुमे, आज आपने मुझे जीवन का एक बहुत बड़ा पार्ट सिखा दिया अरे मरने के बाद पित्रों को खुष करने से जादा अच्छा है उनकी जीते जी सेवा की जाए उनको जीते जी खुष रखा जाए सबसे बड़ी पूजा है मात पिता की सेवा किस्मत वालों को ही मिलता है ये मौका हाथ से अपने खोमत देना मौका ये खिदमत का जन्नत का दर खुल जाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या खल कर मौका